आज हम अविराम निर्ग्रंथ प्रवचन में प्रवेश करते हैं। पहला जो अध्ययन है, पहले अध्ययन का नाम है षड द्रव्य निरूपण। जैन दर्शन में जो तत्व मीमांसा है ये उसका मूल है। जैन दर्शन की तत्व व्यवस्था में, विश्व की व्यवस्था में ये षड द्रव्य निरूपण आधार है। तो पहले अध्ययन का नाम षड द्रव्य निरूपण है। इसकी जो पहली गाथा है वो है नो इंद्रिय गेजयमोत भावा अमोत भावा व्यहो इणिचो अज्झथ हे उम निययस बंधो संसार हे ओम चवयन्ति बंधम। नो इंद्रिय गिज्ज अमुत्त भावा, जो अमूर्त स्वरूप है जिसका, वह इंद्रिय ग्राह्य नहीं होता। अमुत्त भावा विय हो नित्यो, अमूर्त ही वह उसका स्वभाव है, इसलिए वह नित्य है। अज्झत ही उम निययस बंधो, और निश्चित ही जो बंधन के कारण है वो आध्यात्मिक है, भीतरी है। संसार है उम च वयंति बंधम, बंधन के कारण भीतरी है, और फिर ये बंधन जो है ये संसार का कारण कहा जाता है। संसार है उम च वयंति बंधम, संसार का हेतु बंधन को कहते हैं, और बंधन के कारण को अध्यात्म कहते हैं या भीतर के भावों को कहते हैं। इस गाथा के स्वरूप को समझना बहुत आवश्यक है। थोड़ा तात्विक विषय सा है, थोड़ा तत्व मीमांसा की पहली गाथा है, तो थोड़ा आपको ऐसा भी लगेगा कि क्या उबाऊ विषय है, क्योंकि भैया कथा कहानियों में, कविताओं में, शेरो शायरियों में हमें बड़ा आनंद आता है। मनोरंजन में उलझा हुआ हमारा मन तत्व विषय की बात आते ही उबासी लेने लग जाता है, नींद के झटके और लटके लेने लग जाता है। तत्व के विषय में श्रवण कौन करना चाहता है, सुनना भी कौन चाहता है।
पर इसे थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। नो इंद्रिय गिज्य अमूर्त भावा, जो अमूर्त भाव जिसका भाव है या जिसका स्वरूप है अमूर्तता, उसको इंद्रियों से ग्रहण नहीं किया जा सकता। अमूर्त का मतलब है जिसका कोई मूर्त नहीं है। अब इसी इंद्रियों हमारे पास जो है इंद्रियां वो है पांच, और पांचों इंद्रियों का अपना अपना कार्य है। जैसे आंखों का कार्य है देखना, नाक का काम है सूंघना, हमारी जीभ का काम है चखना, स्वाद को पहचानना, हमारे कान का काम है सुनना, और हमारी त्वचा का काम है किसी भी चीज को स्पर्श करके महसूस करना। पांचों इंद्रियों के अपने अपने काम। अब इन पांचों इंद्रियों के जो काम हैं वो सारे के सारे पौद्गलिक हैं, क्योंकि हम जो देखते हैं वो रंग रूप वाला, जो चखते हैं वो रंग रूप वाला, जो हम सुनते हैं, सूंघते हैं या जिन चीज़ों का हम स्पर्श कर पाते हैं, जिन चीज़ों का हम छू कर महसूस कर पाते हैं, वो सारी के सारी अवस्थाएं मूर्त की हैं। मूर्त मतलब पुद्गल की, जड़ की, जिसे हम मैटर कहते हैं। ये सारी की सारी चीजें अमूर्त में नहीं है। मूर्त का मतलब ही हुआ, इसे बिल्कुल स्पष्ट करके चलिए, मूर्त का मतलब होता है दिखने वाला। मूर्त का मतलब होता है जिसमें स्वाद हो, जिसमें कोई रंग हो, जिसमें कोई गंध हो या जिसमें कोई स्पर्श हो, और शब्द भी संयोग से उसमें आ जाता है। अब इसमें चार चीजें हो गई मूर्त के लिए। सबसे पहले उसमें कोई रंग होना चाहिए, काला, पीला, नीला, सफेद, जैसा भी हो, कोई सा भी रंग उसमें विद्यमान होना चाहिए। ये मूर्त का पहला लक्षण। दूसरा जो लक्षण है मूर्त का वो है कि उसमें कोई ना कोई रस होना चाहिए, खट्टा, मीठा या कड़वा या कशैला जो भी है, उसमें कोई ना कोई रस होना चाहिए। तीसरा, उसमें कोई ना कोई गंध होनी चाहिए, गंध, सुगंध या दुर्गंध जो भी, उसमें कोई ना कोई गंध विद्यमान होगी। और चौथा वो है उसमें कोई ना कोई स्पर्श होना चाहिए, ठंडा हो, गर्म हो, हल्का हो, भारी हो या कोमल हो या कठोर हो, या जो भी हो, उसमें कोई ना कोई स्पर्श विद्यमान रहना चाहिए। तो चार चीजें हो गई, वर्ण अर्थात रंग, रस, गंध और स्पर्श। जिसमें ये चार चीजें विद्यमान होती हैं उसी को हम मूर्त कहते हैं। अब ये चार चीजें, जब बात आती है कि आंख रंगों को देख पाती है, गजब की बात यह है कि आंख रंग विहीन नहीं होती। हमारी जो जिह्वा है वो स्वाद को ग्रहण करती है और जिह्वा स्वयं में ही स्वाद विहीन नहीं होती। हमारी जो नाक है, नाक है जो नासिका है, वो गंध को ग्रहण करती है और गंध विहीन नहीं होती। ऐसे ही स्पर्श के विषय में भी, त्वचा के विषय में भी है कि हमारी त्वचा चीजों को छूकर भी स्पर्श करती है और स्वयं भी स्पर्श युक्त है।
पर यहाँ पर जो सूत्र है, सूत्र कहता है कि इंद्रिय ग्राह्य नहीं है, अमूर्त भाव। अमूर्त का मतलब है जिसमें न रंग है, जिसमें न रस है, जिसमें न गंध है और न ही जिसमें किसी भी प्रकार का कोई स्पर्श है, उसको हम अमूर्त कहते हैं। अब हमारी इंद्रियों की जो बनावट है वो मूर्त से है, पुद्गल से है, मैटर से बनी हुई है। पुद्गल की निर्मिति है हमारी इंद्रियाँ। हमें हमारी जो आँख है, कान है, नाक है, जिह्वा है, शरीर है, ये सारा का सारा निर्माण पुद्गल से हुआ है, जिसको हम मैटर कहते हैं। मैटर से हुआ है तो मैटर की पकड़ केवल मैटर तक ही सीमित रहेगी, उससे उसकी पकड़ अमूर्त तक। अमूर्त का मतलब जो मैटर से परे है, जो मैटर नहीं है, उसको ये इंद्रियाँ नहीं पकड़ सकती। क्यों? क्योंकि वो जगत इंद्रियों का नहीं है। यही बात भगवान कह रहे हैं कि जो तुम्हारी इंद्रियों की पकड़ में नहीं है वो अमूर्त है। अमूर्त पकड़ में इसलिए नहीं है क्योंकि इंद्रियाँ केवल और केवल उसी को पकड़ सकती हैं जिससे वो बनी है, और इंद्रियाँ बनी हैं हमारी हमारे पुद्गल से। इसलिए अगर इंद्रियों की कोई भी पकड़ में आएगा तो वो केवल और केवल पुद्गल होगा। यहाँ तक कि मन से आप जब आप ध्यान, कई लोग होते हैं जो ध्यान की अवस्था में कोई प्रकाश देखता है, कोई शब्द सुनता है, कोई अजीब अजीब की सुगंध उसको आने लग जाती है और ऐसे दिव्य गंध कहते हैं उसे, दिव्य ध्वनि कहते हैं उसे, अलग अलग चीज़ों में उनकी अनुभूतियाँ होती हैं। गजब की बात यह है कि वो सब भी मानसिक जगत में केवल और केवल मैटर का, पदार्थ का, पुद्गल का ही खेल है। बस ये है कि बाह्य जगत में स्थूल पुद्गल मोटा, जैसे हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, पकड़ सकते हैं, वो काम करता है, और भीतरी जगत में स्थूल सूक्ष्म, जिसे हम बिल्कुल पतला या ना दिखाई देने वाला, जो सूक्ष्म हो जाते हैं, बारीक हो जाते हैं, वो मैटर, वो पुद्गल काम करता है। परंतु जब तक दिखाई दे रहा है कुछ, जब तक सुनाई दे रहा है कुछ, जब तक छुआ जा सकता है किसी को, जब तक सूंघा जा सकता है किसी को, तब तक एक बात अपने मन में जमा कर रखिए कि आप केवल और केवल पुद्गल के ही जगत में हैं, पुद्गल से बाहर नहीं हैं। और भगवान कह रहे हैं कि नो इंद्रिय गिज अमूर्त भाव, कि अमूर्त भाव को इंद्रिय ग्राह्य नहीं किया जा सकता, इंद्रियों से पकड़ा नहीं जा सकता। किस लिए? क्योंकि वो अमूर्त है। मूर्त जगत का काम केवल मूर्त से हो सकता है, अमूर्त से वहां अमूर्त उसकी पकड़ से बाहर चला जाता है। और हमारा पूरा का पूरा जीवन केवल मूर्त का ही खेल है। हमारा देखना, हमारा सूंघना, हमारा चखना, खाना पीना, जीवन पूरा का पूरा हमारे मूर्त में जाता है। मूर्त का मतलब ये सारे संसार और इसके विषयों में, जो इंद्रियों के विषय हैं, चाहे वो काला, नीला, पीला, सफेद जो भी है, रंगों में, रसों में, गंधों में, स्पर्शों में हमारा पूरा जीवन जाता है, शब्दों में हमारा पूरा जीवन जाता है।
इसीलिए जीवन जब क्योंकि पूरा का पूरा शब्दों में, पूरा का पूरा रसों, गंधों, स्पर्शों में जाता है, इसलिए हमें अमूर्त की खबर नहीं होती। जिस वक्त हमें मूर्त की सीमा का पता चल जाता है, पुद्गल की सीमा का, उसकी अपनी मजबूरी का, उसकी अशक्यता का हमें पता चल जाता है, उसी समय में हम एकदम से पुद्गल से परे अमूर्त दशा का बोध करने के लिए प्रयासरत हो जाते हैं। और एक चीज याद रखिए, हमारा, हमारी इच्छाओं में मूर्त पलता है, हमारी इच्छाओं में पुद्गल पलता है, इसलिए हमारा पूरा जीवन पुद्गलमय हो जाता है। जिस दिन हमारी इच्छाओं में, हमारी कामनाओं में अमूर्त पलेगा, हमारा जीवन उसी पल अमूर्त में ढलना आरंभ हो जाएगा, उसी दिन वो शुरू हो जाएगा। ऐसा कहते हैं, राजा जनक की सभा विद्वानों की सभा थी। हर रोज किसी न किसी प्रकार की शास्त्र वार्ता वहां होती रहती थी। कोई ना कोई वहां विद्वान लोग आपस में किसी न किसी प्रकार की मगजमारी में कहूं या किसी न किसी प्रकार की कोई आध्यात्मिक, कोई सामाजिक, कोई किसी भी प्रकार की वार्तालाप वहां चला करती थी। और बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग उस जमाने के उनकी सभा में हुआ करते थे। उस जमाने के हिसाब से उन्हें कहते थे पंडित, मतलब पढ़े लिखे शिक्षित लोग जो किसी न किसी विषय पर रोज कोई ना कोई बात उनकी सभा में शास्त्रार्थ उस जमाने में कहा करते थे, आपसी सलाह मशविरा वो चला करता था। उसी युग में अष्टावक्र एक बालक, आठ साल का वो उसकी उम्र थी। अष्टावक्र इसलिए उनका नाम पड़ा क्योंकि उनका जो शरीर था वो आठ जगहों से कुबड़ था, टेढ़ा मेढ़ा, पांव कहीं जा रहे हैं, घुटने कहीं जा रहे हैं, हाथ कहीं और हैं, कंधा कहीं और है, गर्दन मुड़ी हुई है, चेहरा भी बेढंगा है। आठ जगहों से शरीर आढ़ा टेढ़ा मेढ़ा अजीब सा घुमावदार, तो इसलिए उनको लोगों ने अष्टावक्र उनको कहना आरंभ कर दिया। नाम तो शायद कुछ और रहा होगा, परंतु क्योंकि आठ जगह से उनका शरीर मुड़ा हुआ था इसलिए लोगों ने आपस में उनको अष्टावक्र कहकर ही बोलना आरंभ कर दिया। धीरे धीरे अष्टावक्र आठ साल का जब हुआ तो एक दिन अष्टावक्र अपने कुछ बाल संगियों के साथ बाहर खेल रहा था।
और खेलते खेलते ऐसे ही बच्चे जैसे होते हैं, बच्चों में आपस में बात चल पड़ी उनके अपने अपने पिताओं के बारे में। तो सारे बच्चे बोले, अरे अष्टावक्र तेरा पिता कहाँ है, तेरे पिता तो दिखाई नहीं देते। और गजब की बात ये थी कि सच में ही अष्टावक्र के पैदा थोड़े दिन पैदा होने से थोड़े दिन पहले ही उसके पिता को राज्यसभा में जाना पड़ा था और वो गए तो वापस लौट कर ना आए। तो इस तरीके से अष्टावक्र ने कभी अपने पिता को देखा नहीं था। देखा नहीं था तो सबको यही लगा कि अष्टावक्र के पिता मर चुके हैं। अब बच्चों ने कहा कि तेरे पिता कहाँ हैं, तेरे पिता कहाँ हैं? तो वो अब वो एकदम से उसके मन में आया कि हाँ सबके पिताजी हैं, मेरी केवल माँ है, मेरे पिताजी कहाँ हैं? अब उसने अपना खेल सब छोड़ा, वो अपने माँ के पास आया और माँ को बोला, माँ मेरे पिताजी कहाँ हैं? तो एकदम से माँ को धक्का लगा, अरे इसने तो पिताजी के बारे में कहा, बेटा ये कहाँ से तुझे बात पता चली, पिता का क्या मतलब? करे नहीं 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 आप बताओ मुझे मेरे पिताजी कहाँ हैं? तो कहा करे बेटा वो राज्यसभा में गए थे शास्त्रार्थ के लिए, और शास्त्रार्थ की शर्त ये थी कि जो हारेगा वो नदी में समाधि ले लेगा, तो तुम्हारे पिताजी वहीं गए और हार गए और वापस नहीं आए। तो कहा करे अच्छा ऐसा हुआ? करे हाँ ऐसा ही हुआ है। तो कहा करे ठीक है, आज मैं जाता हूं और राज्यसभा में उन सब पंडितों को जिन्होंने मेरे पिताजी को हराया और मेरे पिता के साथ ऐसा सलूक किया, मैं उन सबको हरा कर आता हूं। उस आठ साल के बच्चे ने जब ये प्रतिज्ञा ली और वो पहुंच गया कहां? राजा के दरबार में। अब राजा के दरबार में भैया जब वो पहुंचा, अब वो लटकता हुआ ऐसे ही झूलता हुआ सा, क्योंकि पांव भी बेढंगे थे, चाल ही बेढंगी थी, शरीर बेढंगा था। तो उस बेढंगे से बेडोल से बच्चे को जब राज दरबार में आते हुए देखा उन सारे विद्वानों ने और राजसभा में स्थित लोगों ने, तो उसकी चाल को देखकर, उसके उस आकृति और उसके उस बेढंग से व्यवहार को देखकर, चलने के तरीके को देखकर वो सारे के सारे हंसने लगे, जोर जोर से हंसने लगे और सारे विद्वान हंसने लगे। तो जो अष्टावक्र था बच्चा, वो खड़ा हो गया और सबको देखता है एक एक करके, सारे हंस रहे हैं, वो सब की तरफ आराम से देख रहा है, चल भी रहा है धीरे धीरे, चलते चलते उनको देख भी रहा और खड़ा भी हो, उनका आनंद भी ले रहा है कि देखो ये सब हंस रहे हैं। और थोड़ी देर में जैसे कि भैया अब वो विद्वानों की सभा थी, थोड़ा उनको लगा होगा कि यार ज्यादा हो गया, हमने एक बच्चे की हंसी उड़ा दी, अभी कोई बहुत बड़ा बालक, कोई बहुत बड़ा आदमी तो है नहीं, छोटा सा आठ साल का बच्चा है, कि हमने ज्यादा मजाक उड़ा दी, हमें ऐसा हंसना नहीं चाहिए था। और सबने थोड़ा सा हंसना बंद कर दिया। जैसे ही सबकी हंसी बंद हुई, अष्टावक्र ने जोर जोर से हंसना चालू कर दिया। सारे पहले सारे हंस रहे थे तो अष्टावक्र चुप थे, अब सब चुप हैं तो अष्टावक्र हंस रहे हैं जोर जोर से। सारे जब सारे चुप, अब सारे के सारे आश्चर्यचकित हैं कि भैया अब इसने क्यों हंसना चालू कर दिया।
तो राजा जनक ने कहा कि अरे बालक, जब सब हंस रहे थे तब तुम चुप थे और अब सब चुप हैं तो अब तुम क्यों हंसते हो? तो अष्टावक्र ने एक बात कही कि राजन, मैं तो बड़ी आशा से आया था कि तुम्हारी इस सभा में मुझे विद्वान मिलेंगे, परंतु तुम्हारी सभा तो चर्मकारों की सभा है। राजा ने कहा कि अरे बालक, जबान संभाल के, ये सारे के सारे विद्वान वेद और वेदांगों के, उपनिषदों के और ज्ञाता हैं, ये सारे के सारे छह विद्याओं में माहिर हैं और तुम कहते हो कि ये चर्मकार हैं। करे हाँ राजन, बिल्कुल कहता हूं, क्योंकि एक बालक जिसका शरीर अनेक जगहों से टेढ़ा मेढ़ा है, उसको देखकर यदि कोई हंस रहा है तो इसका मतलब यह है कि उसकी नजर अभी केवल और केवल शरीर पर है, चमड़ी पर है, और चमड़ी को देखने वाला विद्वान नहीं हो सकता, ज्ञानी नहीं हो सकता, वो तो केवल और केवल चर्मकार ही हो सकता है। जैसे ही उसने कहा कि आपकी सभा विद्वानों की सभा नहीं है, चर्मकारों की सभा है, अष्टावक्र कहते हैं कि राजन, मंदिर टेढ़ा मेढ़ा हो जाए तो आकाश टेढ़ा मेढ़ा नहीं होता। ऐसे ही शरीर यदि मेरे किसी कर्म के कारण, मेरे किसी संस्कार के कारण यदि मुझे ऐसा शरीर मिला है तो उस शरीर के कारण मेरे चैतन्य में कोई विकार थोड़ी ना है। शरीर विकारग्रस्त है, मैं जो हूं, मेरी जो अवस्था है वो विकारग्रस्त नहीं है। इसलिए मैं हंस रहा हूं कि मैं कहां चर्मकारों की सभा में आ गया, जिनकी नजर अभी भी कहां है, चमड़ी पर है, जो अभी भी शरीर को ही देख रहे हैं और शरीर के भाव में ही उलझे हुए हैं। इसलिए मुझे हंसी आई। कहने के लिए विद्वानों की सभा है, परंतु मेरी नजर में यह चर्मकारों की सभा है। राजा ने सुना तो राजा बड़ा प्रभावित होता है। सारे विद्वान उनसे क्षमा याचना करते हैं। बाद में शास्त्रार्थ भी होता है जिसमें सारे विद्वान अष्टावक्र से मोह की खाते हैं। बात यही है कि हमारी जो नजर है वो केवल और केवल पुद्गल पर है। पुद्गल पर नजर है, इसलिए ही पुद्गल की पहचान है। पुद्गल में ही हम रममाण हैं, बस डूबे हुए आकंठ इसी जीवन के इन्हीं बाहरी तत्वों में। जब तक इन पंचभूतों के उलझाव में हम उलझे हुए हैं, तब तक उस अमूर्त सत्ता की पहचान या उस अमूर्त सत्ता का ज्ञान कैसे हो सकता है। बहुत बार ऐसा होता है जब आत्मा की बात की जाती है तो लोग या तो लटके लेने लग जाते हैं, या थोड़े अगर सचेत भी हों तो या फिर उनको एकदम से शंका होती है। जो चीज दिखाई ही नहीं देती उस चीज का यकीन क्यों करना, उस चीज का विश्वास क्यों करना, क्योंकि वो तो दिखाई देती नहीं है। क्यों मानना चाहिए कि आत्मा जैसी कोई चीज है? ऐसा ही हुआ, शायद राधा कृष्ण के जीवन की ये बात है कि राधा कृष्ण कहीं एक विदेश में किसी बहुत बड़े कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में वो गए थे और वहां उन्होंने दर्शन शास्त्र पर अपना कोई भाषण देना था।
तो बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे युवा वहां बैठे हुए थे और उन्होंने दर्शन शास्त्र की बात आई और भारतीय दर्शन की बात हो और आत्मा की बात हो, बात न हो, ये संभव ही नहीं है, क्योंकि हमारा दर्शनों का मूल ही आत्म जिज्ञासा से होता है। अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा, अथा तो आत्म जिज्ञासा, इसी से ही दर्शन की, दर्शन का आरंभ है। आत्मा के बगैर दर्शन का आरंभ ही नहीं है भारत में। अब वो जैसे उन्होंने आत्मा के विषय में कुछ कहना शुरू किया, दो तीन बच्चे एकदम से खड़े हुए और कहा, सर हम कुछ कहना चाहते हैं। कहा हाँ बोलो। कह देखो ये आत्मा वोत्मा चीज जो है ना, ये किसी और को उल्लू बनाइए जाकर, हमें इन चीजों पर यकीन नहीं होता, आप कुछ और बताइए हमें जो हमें, जिस पर हमें यकीन भी हो, विश्वास भी हो। तो राधा कृष्ण बोले, करे भाई आ, तुम्हें आत्मा पर यकीन नहीं होता, पहले सुन तो लो। करे नहीं नहीं, जिस चीज पर हमें विश्वास ही नहीं है, जिसके होने पर, उस चीज के बारे में हम बात ही क्यों करें। हम तो एक बात पक्की मानते हैं कि जो चीज दिखाई नहीं देती वो चीज है ही नहीं। अब आत्मा को आप सिद्ध कीजिए, यदि आपने आत्मा को सिद्ध कर दिया, दिखा दिया हमें, तो हम मान लेंगे कि आत्मा होती भी है और फिर हम आत्मा की बात सुनेंगे भी। तो राधा कृष्ण बोले, करे अच्छा ठीक है, हम बात आगे बढ़ाएं, मैं एक बात पूछना चाहता हूं तुमसे, एक सवाल है मेरा कि क्या तुम बुद्धिमान हो, क्या तुम्हारे पास बुद्धि है? अब ऐसा कौन होगा भैया इंसानों में जो अपने आप को समझदार ना मानता हो? एक पागल भी अपने आप को समझदार समझता है। हुँ? आप भी तो अपने आप को कम समझदार नहीं समझते, आपके लिए पूरी दुनिया मूर्ख है और आप ही समझदार हो। जैसे उन्होंने कहा कि हाँ हमें, हमारे पास है ना बुद्धि, दिमाग है हमारे पास, हमारे पास मति है, तो उन्होंने कहा ठीक है, यदि तुम्हारे पास बुद्धि है तो मुझे बुद्धि दिखाओ अपने हाथ में लेकर के, कहाँ है बुद्धि। अब जैसी राधा कृष्ण ने कहा कि मुझे बुद्धि साबित करो कि बुद्धि कहाँ है, दिखाओ मुझे कहाँ है तुम्हारी बुद्धि, तो वो कहने लगे, कह रहे ऐसे ऐसे कैसे साबित किया जा सकता, बस ये है पूरी दुनिया मानती है कि बुद्धि है, हम मानते हैं कि हम बुद्धिमान हैं, तो अब बुद्धि को तो ऐसे दिखाकर साबित नहीं किया जा सकता, कैसे बताएं। तो राम राधा कृष्ण बोले, फिर भैया यही बात आत्मा के विषय में है, यदि तुम बुद्धि जैसी स्थूल वस्तु को भी दिखा नहीं सकते जो कि जो कि प्रकृति के हिस्से में है, प्राकृतिक चीज है, उस प्राकृतिक चीज को भी यदि तुम मायागत चीज को भी अगर सिद्ध नहीं कर सकते हाथ में प्रत्यक्ष दिखाकर, तो जो आत्मा प्रकृति से परे है, जो आत्मा अमूर्त है, जो आत्मा सारे पुद्गलों से परे है, उसको तुम ये चाहते हो कि तुम उसे हाथ में लेकर दिखाओ और तब तुम उसको मानोगे, ऐसे कैसे हो सकता है? अमूर्त के लिए अमूर्त होना आवश्यक है। और आ, हम आप सब जो भी जीव मात्र है, अमूर्तता उसका स्वभाव है, स्वभाव है, इसलिए वो अपने आप को जान भी सकता है, वहां बैठ भी सकता है।
इसी बात को हम थोड़ा सा और समझते हैं, आगे इस विषय को बढ़ाते हैं। जब बात आती है ना कि आत्मा दिखती नहीं है, ये नहीं होता, वो नहीं होता, या जो चीजें दिखती नहीं हैं, हमारे यहाँ पर पांचवी छठी शताब्दी में एक महान आचार्य हुए हैं, जिन भद्रगणी क्षमाश्रमण। जिन भद्रगणी क्षमाश्रमण ने एक ग्रंथ लिखा है, विशेषावश्यक भाष्य। आवश्यक सूत्र जो हमारा प्रतिक्रमण सूत्र है, उस पर उन्होंने भाष्य लिखा। पर गजब की बात यह है, विशेषावश्यक भाष्य इतना विशाल है कि आप उसे जैन ग्रंथ का या जैन सूत्रों का विश्वकोश समझ सकते हैं। ऐसा वैदिक में, सनातन परंपरा में एक ऐसा ऐसी कहावत है कि जो महाभारत में है वो सब जगह है, और जो महाभारत में नहीं है वो कहीं भी नहीं है। ऐसे ही आप विशेषावश्यक भाष्य के विषय में भी ये बात कह सकते हो। कोई शायद ही कोई ऐसा विषय होगा जिस जो उस ग्रंथ में अछूता रहा है। उस युग के हिसाब से सारे विषयों को उसमें छुआ गया है। उसी में आत्मा का विषय जब आया, वो तो बहुत विशाल है, बहुत विस्तार में उसकी चर्चा है, उस सब के बीच में हम नहीं जाएंगे। परंतु जब आत्मा की चर्चा हुई तो वहां पर भी यही सवाल किया गया, यही सवाल उठाया गया कि आत्मा दिखती तो है नहीं, तो फिर हम माने क्यों? क्योंकि जो दिखाई नहीं देती चीज, उसका उस पर हमें विश्वास करके मिलेगा क्या? और फिर अगर दिखाई नहीं देती, चलो मान भी लो कि आत्मा होती है, तो दिखाई क्यों नहीं देती? तो फिर आचार्य ने 21 कारण बताए कि कोई चीज होती है और फिर भी होते हुए नहीं दिखती है, तो उसके 21 कारण हैं। अगर ये 21 कारण हैं आपके सामने या आपके साथ, तो इन 21 कारणों में से कोई सा भी एक कारण यदि होगा तो वस्तु आपके सामने होगी पर आपको दिखाई नहीं देगी। चीज आपके आंखों के सामने होगी पर आप उसे देख नहीं पाएंगे। ये 21 वजह हैं। यहां तक कि ये तो पुद्गलों के भी बारे में सिद्ध होता है कि यदि कोई पुद्गल पौद्गलिक चीज, जैसे कोई भी मैटर से बनी हुई चीज जो हमारी आंखों का विषय है, यदि वो हमारी आंखों के सामने रखा हुआ है, मान लो कि कोई किताब, जो ये किताब है, अगर कि कोई पुस्तक आपके सामने रखी हो, पर इन 21 कारणों में से अगर एक भी कारण है तो वो किताब आपको नजर नहीं आएगी। तो वो 21 कारण है, उनको हम थोड़ा थोड़ा समझते हैं, बहुत ज्यादा गंभीर, बहुत ज्यादा डीप में हम नहीं जाएंगे, थोड़े थोड़े में यदि आप समझ सकते हैं तो समझने की कोशिश कीजिए।
ये इक्कीस कारण कौन से? सबसे पहला कारण उन्होंने कहा, सबसे पहली वजह है वस्तु के नजर ना आने का, वो है अति दूर, अतिशय दूरत्व उन्होंने शब्द दिया। बहुत दूर कोई चीज हो जाए तो वो नहीं दिखाई देती, ये तो बिल्कुल सिद्ध है। दूर होने की वजह से हमारी नजरों के सीमा से जब कोई चीज बाहर चली जाती है तो वो चीज दिखाई देनी बंद हो जाती है। हमारी नजरों के सामने से यदि वो बहुत दूर चला जाए तो इसका मतलब ये नहीं कि चीज नष्ट हो गई है। जैसे आपने कभी देखा होगा कि समुद्र के किनारे खड़े होकर जब आप किसी जहाज को दूर जाते हुए देखते हैं तो एक सीमा ऐसी आती है, एक पीक पॉइंट ऐसा आता है जब जहाज आपकी नजरों से दूर चला जाता है और जहाज दिखना बंद हो जाता है। तो क्या जहाज डूब गया या जहाज नष्ट हो गया? नहीं, जहाज डूबा भी नहीं है और जहाज नष्ट भी नहीं हुआ है, केवल आपकी दृष्टि से दूर चला गया है, इसलिए वो दिखना बंद हो गया। वस्तु विद्यमान होते हुए दिखाई नहीं दे रही, क्यों? क्योंकि आपकी नजरों से बहुत दूर है। दूसरा है अतिशय निकट, बहुत नजदीक हो जाना, बहुत दूर हो जाना, उसकी वजह से भी चीजें नजर नहीं आती, और बहुत नजदीक हो जाए तो भी चीजें नहीं दिखाई देती। जैसे आप अपने आंखों में लगा हुआ काजल नहीं देख सकते क्योंकि बहुत ज्यादा नजदीक हो गया है। इतना नजदीक है कि आंखों में लगा हुआ काजल, काजल विद्यमान होगा पर आपको दिखाई नहीं देगा क्योंकि बहुत ज्यादा नजदीकी आ गई है, तो भी चीजें नहीं दिखाई देती। तीसरा है सूक्ष्मता। सूक्ष्मता मतलब बारीकपना। मैटर का ही एक हिस्सा है जिसे हम कहते हैं एटम, या जिसे हम कहते हैं मॉलिक्यूल, या जिसे ये तो साइंस की भाषा में, यदि हम शास्त्र की दर्शन की भाषा में कहें तो हम कहते हैं परमाणु। परमाणु पुद्गल की ही अवस्था है। और यहां तक कि भगवान तो ये कहते हैं कि असंख्य असंख्य पुद्गल भी अगर एक साथ, परमाणु भी यदि एक साथ हो जाएं तो ऐसा स्कंद भी कई बार नजरों से हमें दिखाई नहीं देता। जिन परमाणुओं को, जिन एटम्स को हम माइक्रोस्कोप वगैरह यंत्रों से देखते हैं, यदि आप उन्हें खुली आंखों से देखना चाहें तो वो आपको नजर नहीं आएंगे। इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है, पॉजिट्रॉन है, ये सारी की सारी जो मैटर की जो अवस्थाएं हैं ये खुली आंखों से नहीं दिखाई देती। क्यों नहीं दिखाई देती? क्योंकि सूक्ष्म है। अब सूक्ष्म अवस्था में वो विद्यमान है। एटम रहेगा, आपके चारों तरफ एटम है, आपके पूरे शरीर एटम से निर्मित है, हम चारों तरफ सब अवस्थाओं में वो बिखरा पड़ा है पर आपको नजर नहीं आ रहा। तो क्या इसका मतलब वो चीज है नहीं? क्या एटम नहीं है? साइंस भी कहता है कि वो है, भगवान भी कहते हैं कि परमाणु है, पर दिखाई नहीं दे रहा। क्यों नहीं दिखाई दे रहा? क्योंकि सूक्ष्म है। सूक्ष्मता की वजह से वो नजर नहीं आएगा, विद्यमान होते हुए नजर नहीं आएगा। चौथा कारण है अस्थिर बुद्धि।
ध्यान कहीं और होना, है ना। आप बाजार से होते हुए जाते हैं, बाजार में बहुत सारे लोगों को देखते हैं, बहुत सारा सामान देखते हैं, परंतु आप हर एक चीज याद नहीं रखते, हर चीज याद नहीं रहती। क्यों? क्योंकि तब आपका ध्यान कहीं और होता है। कई बार ऐसा होता है कि आप यदि किसी बात से चिंतित हों और कोई आपके सामने भोजन रख दे तो भोजन में ध्यान नहीं होता, आपको पता ही नहीं चलता कि सब्जी में आज नमक कम था या मिर्च ज्यादा थी, आपको नहीं पता चलता। बाद में कोई पूछे सब्जी कैसी थी, हाँ, तब आप आंख उठाते और कहते क्या क्या पूछा। ध्यान यदि कहीं और है तो यदि वस्तु आपके सामने होगा तो भी आपको उसको वो आपको दिखाई नहीं देगी। ये है चौथा कारण। पांचवा कारण है इंद्रिय की दुर्बलता। यदि आपके कान यदि कमजोर हो गए तो आपको सुनाई देना बंद हो जाएगा, यदि आंखें कमजोर हो गई तो दिखाई देना बंद हो जाएगा। तो ये इंद्रिय दुर्बलता है। इंद्रियों में यदि दुर्बलता आ गई तो विषय पकड़ में नहीं आएगा। छठा है मति दुर्बलता। मति दुर्बलता का मतलब बुद्धि की मंदता होना। अब जैसे ऐसा हो कि जैसे दो बच्चे, दो भाई अपने पिता के पास आए और कहें कि हमें बीस बीस रुपए चाहिए। पिता एक को बीस का नोट देता है और दूसरे को दस दस के दो नोट देता है। तो जिसे बीस का बीस रुपए का एक नोट दिया वो एकदम से हटकर बैठता कि नहीं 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 नहीं, छोटे को तो तुमने दो दो नोट दिए और मेरे को एक क्यों दिया? वो कहता है भाई ये तो बराबर है। वो कहता है नहीं नहीं, मुझे भी दो चाहिए, जब तक दो नहीं मिलेंगे तब तक काम नहीं चलेगा। अब वो अड़ जाता है कि उसे भी दो नोट चाहिए। भैया दस दस के दो नोट हो या बीस का एक नोट हो, हमारे लिए उसका एक मूल्य है, परंतु बच्चे को वो दो नोट दिखाई देते हैं तो उसको लगता है कि इसके पास ज्यादा है। क्यों? क्योंकि दो दिखाई दे रहे हैं। ये है, इसको कहते हैं मति विकलता या मति की दुर्बलता। जब मति की दुर्बलता होती है तब भी वस्तु हमें दिखाई नहीं देती या वस्तु हमें पहचान में नहीं आती। सातवां कारण है अशक्यता, सामर्थ्य न होना, ताकत न होना। जैसे आप अपनी ही आंखों से अपनी आंखों को नहीं देख सकते, अपनी आंखों से अपने माथे को नहीं देख सकते। आप कह सकते हो कि भैया दर्पण में तो हम आसानी से देख सकते हैं, हाँ देख सकते हो, परंतु आप डायरेक्ट नहीं देख सकते, प्रत्यक्ष नहीं देख सकते। आप किसी चीज का सहारा लेकर देख सकते हैं, वो बात अलग है, परंतु अशक्यता का मतलब है कि आप अपनी आंखों से सीधे अपनी आंख का और अपने माथे का प्रत्यक्ष नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि ये संभव ही नहीं है। इसी को अशक्यता कहते हैं। आठवां कारण है आवरण आ जाना, किसी चीज को ढक देना। यदि चीज ढकी हुई है तो ढकी हुई चीज आपके सामने होगी परंतु आपको दिखाई नहीं देगी, इसको कहते हैं आवरण।
नौवां है अभिभव। अभिभव का मतलब होता है किसी बड़ी चीज के आ जाने पर छोटी चीज का दब जाना। जैसे इसको आसानी से समझिए, जैसे सूर्योदय होने पर सारे तारे छिप जाते हैं या तारों का दिखना बंद हो जाता है, इसको अभिभव कहते हैं। क्योंकि सूर्य का प्रकाश इतना तेज होता है कि तारों का प्रकाश उसके सामने धूमिल पड़ जाता है, तो तारे दिखने हमें बंद हो जाते हैं। पर इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि तारे नष्ट हो जाते हैं, तारे विद्यमान हैं, परंतु अभिभव होने के कारण वो हमें दिखाई नहीं देते। दसवां है समानता। समानता, एक जैसी चीजें हो जाएं, एक जैसा आकार प्रकार, एक जैसा रंग हो चीजों का, और कोई आपकी वो आपके हाथ में कोई चीज हो और आपको छूट के वो सारे उन चीजों में वापस मिल जाए तो खोजना मुश्किल हो जाएगा, आपको इच्छित वस्तु को देखना मुश्किल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक जैसी चीजें हैं, एक जैसी चीज होने के कारण आप जिस चीज को देखना चाहते हो, जिस चीज को खोजना चाहते हो, उस चीज को देख नहीं पाओगे, क्योंकि सारी की सारी चीजें वहां समान हैं। तो जहां समानता होती है वहां चीज सामने विद्यमान होकर भी आपको दिखेगी नहीं, आपको पहचान में नहीं आएगी। ग्यारहवां है विस अनुपयोग। अनुपयोग का मतलब होता है वहां हमारा ध्यान न होना, वहां हमारा गौर न होना। जैसे उपयोग हमारे यहाँ पे बोध को कहते हैं, जब किसी चीज पर हम अपना ध्यान एकाग्र करते हैं। अब जैसे मैं चश्मे से देख रहा हूं, परंतु मुझे पता नहीं चलेगा कि मैं चश्मा चश्मा भी देख रहा हूं। बिना चश्मे को देखे बगैर मैं बाहर नहीं देख सकता। क्यों? क्योंकि चश्मे को मेरी नजरों से जो प्रकाश निकलता है वो जब चश्मे को भेदेंगे, जब आगे जाएंगे, तभी तो मुझे बाहर की चीजें भी नजर आएंगी। या बाहर का ये जो प्रकाशों का आवर्तन और प्रत्यावर्तन जो साइंस की भाषा में होता है, जब तक वो नहीं होगा तब तक मैं बाहर की चीजों को कैसे देखूंगा। पर गजब की बात यह है कि चश्मा पहने हुए मुझे पता नहीं चलेगा कि मैं चश्मे को भी देख रहा हूं। इसी को कहते हैं अनुपयोग होना। जैसे आप अगर कांच के सामने, जैसे खिड़की दरवाजों में कांच लगे रहते हैं, पारदर्शी कांच, आप कांच के सामने बाहर कोई भी गाड़ी देख रहे हो, सड़क देख रहे हो, आते जाते हुए लोगों को देख रहे हो, आपको लोग दिखाई देते हैं, आपको गाड़ियां आती जाती दिखाई देते हैं, आपको पेड़ पौधे गार्डन वगैरह दिखाई देता है, पर आपको कांच दिखाई नहीं देता, आपको कांच की तरफ ध्यान नहीं होता। अब ध्यान कांच की तरफ न हो, कांच में यदि कहीं क्रैक हो, कहीं टूटा हुआ हो, कहीं थोड़ी सी आ, मतलब कोई विकार हो या कोई मैला हो, तो यदि कोई कहे कि भैया कांच में आपने ध्यान दिया, कुछ हो रखा है, कहे नहीं नहीं मैंने तो कांच में ध्यान ही नहीं दिया। क्यों? कांच दिख दिख रहा है, दिखने के बावजूद आपको नहीं दिख रहा है, क्योंकि अनुपयोग है। अनुपयोग का मतलब वहां आपका ध्यान नहीं है, वहां आपने गौर नहीं किया। ये तो केवल ग्यारह ही कारण आज हो पाए हैं।
कि वस्तु हो तब भी होने के बावजूद नजर नहीं आती। यदि ये ग्यारह कारण जो आज आपने सुने हैं और आगे के दस कारण जो बचे हैं, यदि इन कारणों कारणों में से कोई सा भी कारण विद्यमान होता है तो वस्तु दिखाई नहीं देती। आगे जो कारण है उन पर भी हम चर्चा करेंगे, आगे भी इस विषय को बढ़ाएंगे, पर आज इतना ही कि अमूर्त तत्व के प्रति अपनी श्रद्धा को, अपने यकीन को जगाएं कि आत्मा अमूर्त है, तो अमूर्त को अमूर्त की दशा में पहुंचने के लिए धारणा, ध्यान, समाधि का मार्ग अपनाए। जो ऐसा करेंगे उन्हें अवश्य ही अमूर्त दशा का बोध होगा। इन्हीं भावनाओं के साथ ओम शांति।